मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और अपने इस चैनल Amit Bhatnagar Classes में मैंने बहुत सारे लेक्चर्स अपलोड किए हैं जो स्टूडेंट्स के लिए हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। लेकिन आ, किसानों के लिए मैंने एक अलग प्लेलिस्ट बनाई है कृषि किसान जो हिंदी में है और किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँच सके इसलिए मैं ये लेक्चर हिंदी में बनाता हूँ और जिनको इंग्लिश में सुनना है वो प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। So who wants to listen lecture in Hindi and English mixed, they can go for the playlist. But ये जो लेक्चर है कृषि किसान में हिंदी के लिए है। आज जो मैं चर्चा करना चाहता हूँ वो सिंचाई पे है कि देखिए हमको सबको पता है कि हम फसल की सिंचाई करते हैं और क्यों इसकी जरूरत है, लेकिन सिंचाई को भी एक हद तक हमें करनी चाहिए, उससे ज्यादा होने पे नुकसान होता है। अति हर चीज की बुरी होती है और सिंचाई ज्यादा करने से क्या नुकसान होता है। एक हमारे मन में धारणा रहती है कि खेत में हम जितना पानी लगा देंगे फसल उतनी अच्छी होगी, पैदावार बढ़ेगी और हमें फायदा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। पानी जब हम खेत में देते हैं फसलों को भी एक निश्चित मात्रा तक पानी चाहिए, उसका नुकसान होता है। जैसे हमारे शरीर को भी एक निश्चित मात्रा तक पानी चाहिए, उसका नुकसान होता है। हमें प्यास लगती है, हम अपने प्यास के अनुसार पानी पीते हैं, एक गिलास, दो गिलास, तीन गिलास, लेकिन पौधों के साथ ऐसा नहीं हो पाता है। अगर हम खेत में पानी ज़्यादा भर देंगे तो उनको अपनी प्यास नहीं पता होती है, तो उससे पौधों पर नुकसान होता होता है, मिट्टी में नुकसान होता है और वायुमंडल पे भी नुकसान होता है, पर्यावरण पे बहुत नुकसान होता है और इससे हानियां होती हैं। आज मैं इसी बात पे चर्चा कर रहा हूं कि हम जब सिंचाई में ज्यादा पानी देते हैं तो क्या-क्या नुकसान होते हैं। देखिए, जब हमने सिंचाई करी और खेत में पानी दिया और हमने खेत को लबालब पूरा भर दिया, अब मिट्टी के अंदर पूरा पानी है, मिट्टी के ऊपर पूरा पानी है, इसका मतलब मिट्टी के अंदर अब हवा नहीं है। देखिए, मिट्टी के अंदर क्या होते हैं, छोटे-छोटे छेद होते हैं, खाली जगह होती है, उन खाली जगहों के अंदर जड़ें होती हैं और वो जड़ें क्या करती हैं, ऑक्सीजन लेती हैं और श्वसन की प्रक्रिया करती हैं और इन्हीं जड़ों के से ही फसल की बढ़वार होती है। अगर जड़ कमजोर होगी तो फसल भी कमजोर होगी। अब इन जड़ों के श्वसन के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। मतलब ऑक्सीजन कब होगी, जब उसमें हवा होगी। अब जब हमने पूरा पानी भर दिया तो खेत के अंदर से तो हवा निकल गई। अब अब ये जड़ें श्वसन कैसे करेंगी? अब पानी मान लीजिए तीन चार दिन तक भरा रह गया तो धीरे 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 पौधों की जड़ों पर असर आने लगता है और पौधे सूखने लगते हैं। यही कारण होता है, आपने देखा होगा जब खेत में दो तीन दिन पानी भर जाता है तो पौधे की पत्तियां पीली पड़नी शुरू होती हैं और धीरे धीरे पूरा पौधा मुरझाने लगता है। तो ये अवस्था इस कारण से हुई क्योंकि हमने इतना पानी भर दिया, उसके अंदर हवा ही नहीं रही। तो ये क्या हुआ, हमारा नुकसान हुआ। पहला नुकसान तो ये हो गया कि पौधों की बढ़वार रुक गई, पत्तियां पीली पड़ गई।
दूसरा नुकसान यह है कि जब पानी पूरा भरा हुआ है उसके अंदर वायु नहीं है तो मृदा के अंदर सूक्ष्म जीव होते हैं, मिट्टी के अंदर सूक्ष्म जीव होते हैं, जीवाणु है, बैक्टीरिया है, फंगस है, जो पौधे को कई प्रकार से फायदा पहुंचाते हैं। उसके अंदर जो ह्यूमस है, कार्बनिक पदार्थ है, उनका अपघटन करते हैं और बहुत सारे पोषक तत्वों को रासायनिक अभिक्रियाओं द्वारा उपलब्ध कराते हैं। अगर भूमि में ये जीवाणु ना हो, ये सूक्ष्म जीव ना हो, तो मानिए इस बात को कि पोषक तत्व पौधे को नहीं मिलेंगे। ये सारे पोषक तत्व चाहे कार्बनिक पदार्थों से आए, मिट्टी से आए, इनको उपलब्ध कराने का काम सूक्ष्म जीव करते हैं। अगर मृदा में सूक्ष्म जीव नहीं है तो पौधों को पोषक तत्व नहीं मिलेंगे। हम ऊपर से जो खाद डालते हैं, यूरिया डालें चाहे दूसरी खाद डालें, उसको भी उपलब्ध जो कराता है पहुंचाने का काम ये सूक्ष्म जीव करते हैं। और जो कार्बनिक पदार्थ हम डालते हैं, गोबर की खाद डालें चाहे कंपोस्ट डालें, उसको भी सड़ाने का काम कौन करते हैं? यही सूक्ष्म जीव करते हैं। अब मिट्टी में तो पूरा पानी भरा हुआ है, उसमें हवा नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, तो इन सूक्ष्म जीवों की मृत्यु हो जाती है। तो बहुत से सूक्ष्म जीव ऐसे होते हैं जिनको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती, हवा की जरूरत नहीं होती, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जिनको इस ऑक्सीजन की जरूरत है। तो जिनको जरूरत होती है वो तो मर जाते हैं और जिनको जरूरत नहीं है वो जिंदा रहते हैं। तो इससे क्या होता है, जिनको ऑक्सीजन चाहिए वो हमारे लाभदायक होते हैं। तो अब ये पोषक तत्वों की उपलब्धता क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और अब ऐसे जिंदा रहेंगे, ऐसे सूक्ष्म जीव जिंदा रहेंगे जिनको ऑक्सीजन की जरूरत वायु से नहीं होती, वो पोषक तत्वों के अंदर जो ऑक्सीजन होती है उसको लेना शुरू कर देते हैं। तो भूमि के अंदर बड़े हानिकारक पदार्थ बनने लगते हैं, जैसे मीथेन गैस बन जाती है, ये पौधों को हानिकारक है। हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बन जाती है, ये भी पौधों को नुकसान करती है। तो जमीन के अंदर पानी भरा होने से विषैले पदार्थ बनते हैं जो पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं। अब ये मीथेन गैस बनी, ये कहां निकल के आती है? वायुमंडल में आ जाती है। ये जो वायुमंडल का तापमान बढ़ रहा है उसको बढ़ाने में सहायता करती है। तो पानी भरने से क्या हुआ, पौधों की तो मृत्यु हुई हुई, सूक्ष्म जीव भी मरे और वायुमंडल के तापमान भी बढ़ने लगा। इसी प्रकार से जो नाइट्रोजन है, पानी ज्यादा भरे होने से नाइट्रोजन है, सल्फर है, गंधक जिसे हम कहते हैं, वो पानी के साथ बह के नीचे चली जाती है, उसका भी जमीन से नुकसान हो गया। तो ये पोषक तत्व भी जमीन से नीचे चले गए, जड़ से नीचे चले गए पानी के साथ बह करके। फिर नाइट्रोजन के साथ एक समस्या और ये आती है, जो नाइट्रोजन होती है उस पर सूक्ष्म जीव, ऐसे सूक्ष्म जीव जो बिना वायु के भी रह लेते हैं, वो इस नाइट्रोजन पे अटैक करना शुरू कर देते हैं, मतलब इससे अपना श्वसन प्रारंभ करना शुरू करते हैं। ये रासायनिक प्रक्रिया होती है। इस कारण से नाइट्रोजन नाइट्रस ऑक्साइड गैस में बदल जाती है और ये नाइट्रस गैस तो, नाइट्रस ऑक्साइड गैस कहाँ चली जाती है? वायुमंडल में। ये भी वायुमंडल का तापमान बढ़ाती है। अब देखिए दो प्रकार की गैसें निकली, मीथेन निकली और नाइट्रस ऑक्साइड गैस निकली, जो दोनों ही वायुमंडल का तापमान बढ़ा रही हैं। तो पहले तो हमने देखा, देखिए पौधे की वृद्धि कमजोर हो गई, पौधे पीले पड़ने लगे, उनकी बढ़वार कम हो गई। फिर हमने ये देखा कि पोषक तत्व जमीन से नीचे चले गए, हानिकारक पदार्थ बनने लगे जो पौधे को नुकसान पहुंचा रहे हैं और सूक्ष्म जीवों को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। सूक्ष्म जीवों की मृत्यु होने लगी, जिससे जो ऑर्गेनिक मैटर है, कार्बनिक पदार्थ है, उनसे जो पोषक तत्व निकलते वो भी निकलने बंद हो गए। विषैले पदार्थ जमीन के अंदर इकट्ठे होने शुरू हो गए। कुछ ऐसी गैसेस बनने लगी जिससे वायुमंडल में ऐसी गैसेस पहुंच रही है जिससे हमारा जो तापमान पृथ्वी का बढ़ रहा है। तो ये देखिए हम सारा नुकसान हो रहा है। फिर जब पानी भरा रहता है, मिट्टी के कण दूर दूर हो जाते हैं, फैल जाते हैं, जिसे हम डिस्पर्स कहते हैं। तो हमें ऊपर से तो नजर नहीं आता, लेकिन अंदर से मिट्टी फैल जाती है, तो मिट्टी की संरचना खराब हो जाती है। जब मिट्टी की संरचना खराब हो जाती है तो उसके बाद अगर पानी निकल जाए, मिट्टी सूख जाए, तो मिट्टी खराब हो जाती है, उसके अंदर जड़ें अच्छी तरह से नहीं हो पाती, वायु का संचार अच्छी तरह से नहीं हो पाता है, तो हमारी मिट्टी भी खराब हो गई। फिर हमें जुताइयां अच्छी तरह से करनी पड़ती है, तो हमारे जुताई का खर्चा बढ़ता है, मिट्टी खराब हो जाती है। तो आप ज्यादा सिंचाई करेंगे तो ये सारे नुकसान होंगे और पौधे को फायदा नहीं होगा। इसलिए सिंचाई बहुत सोच समझ के करनी चाहिए। इतनी ज्यादा सिंचाई आप लालच में ना कि ये ना करें कि पानी मिल गया है तो हम ज्यादा पानी लगा दें, ये नुकसान करेगा। अगर हमारी हल्की मिट्टी है, मतलब पानी उसमें ज्यादा देर तक नहीं रुक पाता है, तो उसमें थोड़ी गहरी सिंचाई करें और सिंचाइयां जल्दी जल्दी करें। अगर भारी मिट्टी है जिसमें क्ले है, मतलब पानी रुक जाता है, तो उसमें हल्की सिंचाई करें, ज्यादा पानी ना दें। ज्यादा पानी आप देंगे तो पानी उसमें रुका रहेगा भारी मिट्टी में, और पानी निकलना फिर ये जो मैंने समस्याएं बताई ये होगी। हल्की मिट्टी में इस तरह की समस्याएं ज्यादातर नहीं आती है क्योंकि पानी नीचे चला जाता है। अगर मध्यम गठन की मिट्टी है या भारी मिट्टी है, ये इस तरह की समस्याएं आती हैं। तो आप हल्की मिट्टी में सिंचाई जल्दी जल्दी करें और थोड़ा गहरा पानी लगाएं। अगर भारी या मध्यम गठन की मिट्टी है हमारे पास तो उसमें सिंचाई बहुत ज्यादा गहरी ना करें, नहीं तो खेत सूखेगा नहीं और पानी ज्यादा दिनों तक बना रहेगा। देखिए एक अच्छी मिट्टी वो होती है कि जिसमें मिट्टी के अंदर देखिए रंध्र अवकाश है, मतलब छेद है, आधे छेदों में तो हवा हो और आधों में पानी हो, तो ऐसी मिट्टी पौधों के लिए बहुत अच्छी होती है। तो आधों में हवा होगी तो उससे पौधों की जड़ों को ऑक्सीजन मिलेगी और आधों में पानी होगा तो पौधों को पानी मिलता रहेगा, हवा पानी दोनों मिलते रहेंगे। लेकिन होता क्या है कि जब हम पानी पूरा भर देते हैं तो हवा तो रहती नहीं है, पानी पानी रहता है, वो हमारा नुकसान हो जाता है। तो सिंचाई हमें इस प्रकार से ही करनी है कि हमारे जो रंध्र अवकाश है मिट्टी के, उसमें थोड़ी में हवा बने रहे और थोड़ी में मिट्टी में पानी बना रहे। तो आपको कभी भी ज्यादा सिंचाई नहीं करनी है। अगर पानी कम हो जा रहा है तो आप दूसरी बार सिंचाई कर दीजिए, लेकिन बहुत ज्यादा पानी आप खेत में ना लगाएं। ये जो मैंने नुकसान बताया ये होगा, पानी का तो लागत बढ़ेगी बढ़ेगी, आपकी उपज भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और मिट्टी में आपने जो पोषक तत्व दिए थे, खाद से दिए थे, चाहे कार्बनिक खाद से दिए, गोबर की खाद से दिए, ये बह करके पानी के साथ या तो जमीन के ऊपर से बहकर निकल जाएंगे अगर पानी ऊपर से बह रहा होगा, एक खेत से दूसरे खेत में चले जाएँगे, नहीं तो पानी के नीचे ये चले जाएँगे, जड़ से नीचे फिर पौधे को नहीं मिल पाएँगे। तो आप कभी भी बहुत ज्यादा पानी ना लगाएँ। तो जनरली जो हम फसलों में पानी देते हैं छह सेंटीमीटर का हम पानी देते हैं। हम ये मानते हैं कि जितना पानी हम दे रहे हैं उतना जमीन में जाएगा। छह सेंटीमीटर का हम पानी देते हैं तो बारह से पंद्रह सेंटीमीटर तक जमीन में नीचे चला जाता है और यही दस से पंद्रह सेंटीमीटर तक ही वो जड़ें होती हैं जो पानी का अवशोषण करती हैं। तो छह सेंटीमीटर पानी, सात सेंटीमीटर पानी पर्याप्त होता है। जनरली छह सेंटीमीटर पर्याप्त हो जाता है पानी देना, इससे ज्यादा लगाएँगे तो ये नुकसान हो जाता है। अगर फसल मान लीजिए छोटी है, अभी बीस ही दिन हुए हैं, फसल छोटी है, तो पानी की हम कम कर सकते हैं, थोड़ा कम पानी आप लगा दीजिए क्योंकि जड़ें इतनी बड़ी नहीं है। चालीस पचास दिन की फसल हो गई या साठ दिन की फसल हो गई, पौधे बड़े हो गए हैं, जड़ें बड़ी हो गई, तो, तो पानी की गहराई थोड़ी हम बढ़ा सकते हैं क्योंकि उसमें पानी की आवश्यकता पौधे को ज्यादा है। तो शुरू में तो कभी भी आप पानी ज्यादा ना लगाएँ, नहीं तो सारा पौधा शुरू की बढ़वार रुक गई तो सारी फसल की बढ़वार रुक जाएगी। तो ये मैंने आपको नुकसान बताया किस तरह से पोषक तत्वों की हानि हो रही है खेत से, कैसे हानिकारक गैसें वायुमंडल में पहुँच रही हैं, हानिकारक पदार्थ जमीन में बन रहे हैं और वो तो हमें नजर आता ही है कि फसल हमारी पीली पड़ जाती है और हमारा सारा नुकसान हो जाता है। तो आप जब भी सिंचाई करें मिट्टी को देख के करें और लगभग छह सेंटीमीटर तक की सिंचाई करें, इससे नमी और वायु संचार मिट्टी में पर्याप्त बना रहेगा। धन्यवाद।